मनमा मनको स्वतंत्रता कहिले खई कसरी यहां खुलुं नव आकृतिको कृतित्वमा नव आशा नव पालुवा फुलुं तर बिघन बियोग को दुख रिदया स्वच्छ उसाम के गरुं जननी कहिले सकुहुना नदिये रई की तजीव नई मरूं नदिये रई की निराश भई मरूं कि मा बाजो हुनु पाप हो रहे कि मा बाजो हुनु पाप हो रहे बाजो जमिन कसले किनोस। किसान लाई अन्ना फलावनु छाए। यदी जमिनमा अन्ना नफले जमिनको के मुल्यार्थ हुदैना नितान तत्यस माटो को बासनामा बाजो आहिमे को गंद मात्राओने सती गोरु हरु लाई। जो मलीलो जमिनमा मात्रे अफनो हलो जस्ता कलम चलाऊशन। दा कवितासो रुप निशकन चन पहेला धान हरू। तर बाजो जमिन बाजो नहीं रहांचा। यस जमिनले परसे का सारा पानी सुकेरी जांचन खेरा। पर इस्रमली खाना न पुगदा पसीना जटी पनी जर्दा चन त्यहां। बाजो जमिनले अफनो संतान को रुपमा अन्ना फलाउना न सके को देख़दा। उन्हीं आफे रुणचिन की नकी त्यहां उम्रन चनता मात्रा। आशु का रनी राशा का रुख हरू जो अद्रिश्य चनतो किसान को लागी। बाजो जमिन आफुले चाहेर बाजो भाय को हैना तर उसको आशु पुझदे न किसान। किसान रुणचा। त्यो बाजो जमिन पनी। दुबई रोयता पनी आशु उस्ते हुदेना। जब कारण उस्ते हैना तब आशु कसरी उस्ते होस। योटेई खाट, योटेई सिरानी हुदेईमा, निद्रा योटे होना, सपना योटे होना। अफना भाग्यालाई सराब्देकी संदय अलाग्दो पारामा त्यो जमिन लाए हिर्छा। अब राणियाचा किसान ले हिरेको त्यो हिराई जमिन प्रतिरा आज। अस्पताल मजबा मैले थाहपाए की। मा बाज होचू। मेरो स्रीमान। हुजर मौलाई तेही नजर ले हिर्णो हो दैसा। मेरो स्रीमान। आज़ पार düş्वच। म् मौलाई जमिन व्यार शी जमिन ई तैस व्यार कहीं ज sû Ultimate